संगमनगरी प्रियागराज में आम आदमी पार्टी का विरोध प्रदर्शन उत्तर प्रदेश विधान सभा चुनाओ जैसे जैसे नस्दीक आ रहा है प्रदेश में पार्टीयों की सरगर्मी तेज हो रही है सभी पार्टीयों मैदान में कूच चुकी है और अपने अपने तरीके से चुनावी समीकरण बैठाते हुए चुनाओ की तैयारी कर रही है प्रदेश में सरकार के खिलाव धर्ना प्रदर्शन का दौर भी लगतार चल रहा है बीते दिन जहां सरकार के खिलाव डौक्टर संजय सिंग चोहान ने क्रांते रथ यात्रा निकाली वही संगम नगरी प्रयागराज में आप पार्टी के कारिकरताओं ने जल जीवन मिशन योजना के तहत हर घर नल जल परियोजना में धांदली को लेकर आप पार्टी कारिकरताओं ने मटिका फोड़ कर अपना विरोध दर्च कराया योगी सरकार आम नागरीकों तक जल जीवन मिशन के तहत इन लोगों ने एक कारिकरम लगाया एक योजना बनाया और उसमें उन्होंने सबसे बड़ी बात ये किया कि जिन कंपनी को इन्होंने ठीका दिया उस कंपनी को देश के आठ राज्यों ने उनके गुडवत्ता को इस उसको इन्होंने टेंडर दे दिया तो ये तूसरी बात आम नागरीकों के लिए पनी पीने वें हूँ आप घुटाला कर रहे हो आप कहते हो सबका सास सबका बिकास करेंगे जब आप आम नागरीकों को सब पानी नहीं पिला पा रहे हो तो आप क्या कर सकते हो तो आज हम लोगों ने पूरे उत्तर प्रदेश में आम आदनी पार्टी ने अब प्रियाग राज में हम लोगों ने अपने आफिस से मठका यात्रा निकाला और सुभाष चवराय के बाद हम लोगों ने पत्थर गिर्दागर जहां पर प्रदर्शन करने की एक जगा प्रसा को स्वच्च पेजल मुहया कराने में आसफल रही है राज्यसभा सांसाद और उत्तर प्रदेश के प्रभारी संजय सिंग के आवाहन पर आप पार्टी कारिकरतों ने प्रदेश के साथ संगम नगरी प्रियाग राज में भी विरोध दर्च कराया है पार्टी के राज्यसभा सांसाद संजय सिंग जी ने जल जीवन मिशन के तहद जो घोटाला हुआ उसको उजगर किया उनके आवाहन पर आम आद्मी पार्टी प्रियाग राज ने आज अपने कारियाले से लेकर पत्थर गिरजागर तक का मटका यातरा निकाल कर इस योग और गोटाला है यहाई देश का सबसे बड़ा गोटाला है तीस हजार लाग करोन रुपय का गोटाला हुआ हैं तो यह बहुत बड़ा पार्टी गोर बिरोद करती है और मटकाय आतरा निकाल कर हम लोग पूराने रिती रिवाज को दिखा है जिस पाईपलाइन को आप घर- अस्थल तक पद्यात्रा भी निकाली इसके बाद दर्जिनों की संख्या में मटका फोड कर विरोध दर्ज कराया।